चलो हेडिंग डाल दीजिए Classification Of Class Aves. इसके अंतर्गत लिखें किसी, किसी अन्य वर्टिब्रेट, किसी अन्य वर्टिब्रेट ग्रुप की अपेक्षा, किसी अन्य वर्टिब्रेट ग्रुप की अपेक्षा बर्ड्स यानी कि जो पक्षी होते हैं, बर्ड्स कम डाइवर्सिटी को, बर्ड्स कम डाइवर्सिटी को शो करते हैं। यानी कि आप देखेंगे कि पक्षियों के अंदर डाइवर्सिटी कम होती है, समझ रहे हैं, पक्षियों के अंदर जो डाइवर्सिटी है वो कम पाई जाती है अदर वर्टिब्रेट्स के अकॉर्डिंग। डाइवर्सिटी कहने का मतलब क्या होता है? जैव विविधता, that means biodiversity होगी तो जैव विविधता, और डाइवर्सिटी कहने का मतलब विविधता। तो विविधता कहने का अर्थ होता है कि दो ऑर्गेनिज्म, या हम ये कह सकते हैं बहुत सारे ऑर्गेनिज्म एक एटमॉस्फेयर में पाए जा रहे हैं, ठीक है, लेकिन वो सारे एटमॉस-, वो सारे ऑर्गेनिज्म क्या कर रहे हैं, एक दूसरे से विभेदित हैं, ठीक है। इसी को हम लोग बोलते हैं क्या, विविधता। और विविधता क्यों आती है? क्योंकि भैया हर ऑर्गेनिज्म के अंदर क्रॉसिंग ओवर होता है, और इसका एक कारण हो सकता है म्यूटेशन का भी, ठीक है। तो क्या लिखा, बर्ड्स का, अ, बर्ड्स कम डाइवर्सिटी को शो करते हैं, बर्ड्स कम डाइवर्सिटी को शो करते हैं। अब तक, यानी अभी तक की अगर हम लोग बात करें तो अब तक लिविंग बर्ड्स की, अब तक लिविंग बर्ड्स की लगभग, यानी कि जो जीवित पक्षी हैं इनकी बात हो रही है, जो एक्सटिंक्ट हो चुके हैं उनकी बात नहीं कर रहे हैं, लिविंग बर्ड्स की लगभग नौ हजार, नाइन थाउजेंड्स, नौ हजार स्पीसीज को, नाइन थाउजेंड स्पीसीज को, नौ हजार स्पीसीज को खोजा गया है, खोजा गया है।
जिसमें टैक्सोनॉमी, जिसमें टैक्सोनॉमी दैट इज वर्गिकी, उसको हिंदी में कहते हैं टैक्सोनॉमी के अनुसार या अकॉर्डिंग, जिसमें टैक्सोनॉमी के अनुसार या टैक्सोनॉमी के अकॉर्डिंग 25 से 30, 25 टू 30 बर्ड्स, 25 से 30 बर्ड्स पक्षियों को, 25 से 30 बर्ड्स के ऑर्डर को, के ऑर्डर मतलब गण को मान्यता प्राप्त हुई है, मान्यता प्राप्त हुई है। ठीक है, नई लाइन से लिख लीजिए। वेटमूर के अकॉर्डिंग एक साइंटिस्ट पैदा हुआ, वेटमूर के according W E T M O R E, Wetmore के अकॉर्डिंग ऑर्डर नंबर, हम्म, वेटमूर के according W E T M O R E, Wetmore के अकॉर्डिंग ऑर्डर नंबर या ऑर्डर का नंबर ऐसे लिखिए, ऑर्डर का नंबर अब दिख रहा है, ऑर्डर का नंबर 34 है, 34, यानी कि यहां पर 25 से 30 ऑर्डर दिए गए, लेकिन वेटमूर ने 34 ऑर्डर्स को इंक्लूड किया, हम ये कह सकते हैं। ऑर्डर का नंबर, ऑर्डर की संख्या 34 है, 34 है। तो क्वेश्चन पूछा जाता है किसके अकॉर्डिंग 34 ऑर्डर है और टैक्सोनॉमी में कितने दिए गए, 25 से 30, यानी टैक्सोनॉमी के अंतर्गत, वर्गिकी के अंतर्गत 25 से 30 बर्ड्स को क्या किया गया है, यहां पर हम लोग स्टडी करते हैं, ठीक है, वर्गिकी के अकॉर्डिंग। लेकिन वेटमूर ने 34 ऑर्डर को इंक्लूड किया है, जिसमें से 4 ऑर्डर को मान्यता प्राप्त नहीं हुई है, इस बात को याद रखिए। चलो आगे लिखो, जिसमें, जिसमें इनके अकॉर्डिंग जिसमें 27 ऐसे ऑर्डर हैं, सत्ताईस, 27 ऐसे ऑर्डर हैं जिनमें लिविंग बर्ड्स को, जिनमें लिविंग बर्ड्स को रखा गया है, तथा 7 ऐसे ऑर्डर हैं, तथा 7 ऐसे ऑर्डर हैं जिनमें रखे गए बर्ड्स, जिनमें रखे गए बर्ड्स यानी पक्षी एक्सटिंक्ट हो चुके हैं, विलुप्त हो चुके हैं, एक्सटिंक्ट हो चुके हैं, विलुप्त हो चुके हैं। तो इस बात को याद रखिएगा, वेटमूर ने 34 ऑर्डर्स को इंक्लूड किया है, जिसमें 27 ऐसे ऑर्डर इंक्लूड किए गए हैं जो लिविंग बर्ड्स, जिसके अंतर्गत लिविंग बर्ड्स को रखा गया है, और 7 ऐसे ऑर्डर हैं जिनमें अभी तक जो पक्षी थे वो क्या हो चुके हैं, एक्सटिंक्ट हो चुके हैं, विलुप्त हो चुके हैं। ठीक है, नई लाइन से एक पॉइंट लिख लीजिए, नई लाइन से लिख लीजिए statement, class Aves, class Aves को, class Aves को मुख्यतः टू सब CLASSES, class Aves को मुख्यतः दो सब CLASSES में डिवाइड किया गया है, जिन्हें क्रमशः नंबर एक आर्कियो, आर्कियोर्निथीज, आर्कियोर A R C H A E O R, Archaeornithes, जिन्हें क्रमशः नंबर एक आर्कियोर्निथीज, आर्कियोर्निथीज T H I E S, तथा नंबर दो नियोर्थीज, नियोर्निथीज, नियोर्निथीज, नियोर A R C H A E O R N I T H E S, N I T H I E S, Archaeornithes sub class Archaeornithes. और दूसरी सब क्लास कौन सी है? Neornithes, N E O R N I T H I E S, Neornithes. ठीक है, तो ये दो सब क्लासेस इंक्लूड की गई हैं कहाँ? Class Aves में। ठीक है, अब यही दो सब क्लासेस हम लोग को डिटेल में पढ़नी है और यही इंपॉर्टेंट है आपकी। ठीक है, तो पहली सब क्लास डाल दीजिएगा आर्कियोर्निथीज। तो सब क्लास क्या डाली? सब क्लास आर्कियोर्निथीज। आर्कियोर्निथीज के अंतर्गत पहला पॉइंट लिखे हैं यहां पर, इस सब क्लास में, इस सब क्लास में उन बर्ड्स को, उन पक्षियों को रखा गया है जो, जो जुरासिक पीरियड, जुरासिक पीरियड में डेफिनेटली आपको पता है डायनासोर्स यहां पर पाए जाते थे। ठीक है, जो जुरासिक पीरियड के, जो जुरासिक पीरियड के एक्सटिंक्ट, that means विलुप्त, जुरासिक पीरियड के एक्सटिंक्ट प्रिमिटिव आद्य प्रकार के, जुरासिक पीरियड के एक्सटिंक्ट प्रिमिटिव लिजार्ड, लिजार्ड मतलब छिपकली के आकार के लिजार्ड के सिमिलर आते थे, लिजार्ड के सिमिलर आते थे। तो आपको ये बात याद रखनी है कि इस सब क्लास के अंतर्गत उन ऑर्गेनिज्म को इंक्लूड किया गया, उन ऑर्गेनिज्म को इंक्लूड किया गया जो जुरासिक पीरियड में एक्सटिंक्ट हो चुके थे। ठीक है, जो जुरासिक पीरियड था उसमें एक्सटिंक्ट हो चुके थे और ये बहुत ही प्रिमिटिव टाइप के थे, और प्रिमिटिव थे तो लेकिन किसकी तरह थे? लिजर्ड के सिमिलर थे। That means ये छिपकली के समान अपने बॉडी को दर्शाते थे, लेकिन इनके अंदर कुछ मॉडिफिकेशन हुआ था। क्या मॉडिफिकेशन हुआ था कि इनका जो फोर लिम्ब था, इनका जो फोर लिम्ब that means अग्रपाद जो था वो विंग्स में परिवर्तित होने लगा था। ठीक है, धीरे धीरे यहां से परिवर्तन शुरू हुआ था, इस बात को याद रखिए। सेकंड पॉइंट इसमें लिख लीजिए, सेकंड पॉइंट लिखे, इन सदस्यों में, इन सदस्यों में टीथ, यानी कि जो इनकी बीक थी, चोंच थी, उस चोंच में क्या पाए जाते थे? टीथ पाए जाते थे। तो इन सदस्यों में टीथ दैट मीन्स दांत पाए जाते थे, पाए जाते थे, that means teeth are present. यहां पर टीथ प्रेजेंट है भाई साहब। अगला पॉइंट लिख लें, इन सदस्यों के पंखों, इन सदस्यों के पंखों दैट मीन्स विंग्स, इन सदस्यों के पंखों दैट मीन्स विंग्स के सिरों पर, के एंड्स पर, सिरों पर, विंग्स के सिरों पर फोर लिम्ब की, इस पॉइंट को याद रखिएगा थोड़ा सा, फोर लिम्ब्स की तीन तीन, three to three, four limbs की तीन तीन पंजेदार क्लाउड उसको बोलते हैं, तीन तीन पंजेदार अंगुलियां, क्लाउड फिंगर, अंगुलियां, क्लाउड फिंगर, तीन तीन पंजेदार अंगुलियां क्लाउड फिंगर दिखाई देती थी, शो होती थी। तो <coughs> ये पूरी तरीके से बर्ड्स नहीं थे। क्या इनके अंदर मॉडिफिकेशन शुरू हुआ था कि जो इनके विंग्स थे, जो विंग्स था, जो फोर लिम्ब विंग्स में तब्दील हो रहा था या चेंज हो रहा था, उसके सिरे पर, उसके एंड पर फोर लिम्ब की तीन तीन पंजेदार अंगुलियां that means cloud clawed finger दिखाई देती थी। ठीक है, अगर आप इसको देखेंगे तो उसके फोर लिम्ब पर आपको फिंगर भी दिखाई देते थे, पंजेदार फिंगर दिखाई देते थे। अगला पॉइंट लिख लो, इन सदस्यों में, इन सदस्यों में लॉन्ग मतलब लंबी फेदर, लॉन्ग फेदर टेल, इन सदस्यों में लॉन्ग फेदर टेल पाई जाती थी, लॉन्ग फेदर टेल पाई जाती थी।
तथा टेल तथा टेल में, यानी कि यहां पर आप याद रखिएगा लॉन्ग, बहुत लंबी पूंछ पाई जाती थी, ठीक है, तथा इनकी टेल में तेरह से अधिक तेरह से अधिक कशेरुकाएं वर्टिब्राज, कशेरुकाएं तेरह से अधिक कशेरुकाएं वर्टिब्राज पाई जाती थीं, पाई जाती थीं। तथा यह कशेरुकाएं तथा यह कशेरुकाएं अलग-अलग सेपरेटेड, यह कशेरुकाएं अलग-अलग, यानी कि जो कशेरुकाएं हैं वो बिल्कुल आपको अलग-अलग दिखाई देती हैं, लेकिन ये आपस में समेकित नहीं है। बर्ड्स का एक इंपॉर्टेंट एक और मॉडिफिकेशन यहाँ पर था जो मैंने जनरल करेक्टर में नहीं लिखा है, कि जो इसका टेल वाला रीजन होता है उस टेल में जितनी भी कशेरुकाएं पाई जाती हैं, मोस्टली फोर जो यहाँ पर वर्टिब्रास पाए जाते हैं, ये फोर वर्टिब्रास मतलब टेल वाले रीजन का सबसे आखिरी जो चार वर्टिब्रा है, ठीक है, वो चार वर्टिब्रा आपस में समेकित होकर के एक नई बोन का फॉर्मेशन करते थे जिसको हम लोग पाइगो स्टाइल कहते हैं, ठीक है। तो बर्ड्स के अंदर पाइगो स्टाइल पाई जाती है, ठीक है, बर्ड्स के अंदर क्या पाई जाती है, पाइगो स्टाइल बोन पाई जाती है। दैट मीन्स वहां पर जो चार वर्टिब्राज हैं वो आपस में टेल वाले रीजन का सबसे आखिरी जो टेल वाला रीजन है, ठीक है, उनकी एंड्स पर जो फोर वर्टिब्रीज पाई जा रही है वो आपस में समेकित होकर के पाइगो स्टाइल का फॉर्मेशन करती हैं। लेकिन यहां पर आप देख रहे हैं कि सारी की सारी कशेरुकाएं जो टेल रीजन में पाई जा रही है वो कैसी है, अलग-अलग होती हैं। क्या लिखा, कशेरुकाएं पाई जाती हैं जो कि अलग-अलग यानी सेपरेटेड अलग-अलग होती हैं, जिस कारण इन सदस्यों में जिस कारण इन सदस्यों में पाइगो स्टाइल पाइगो स्टाइल पाइगो स्टाइल नहीं पाई जाती है, जिस कारण इन सदस्यों में पाइगो स्टाइल नहीं पाई जाती है।
समझ में आया? तो पाइगोस्टाइल क्या है? पाइगोस्टाइल एक ऐसी बोन है जो टेल वाले रीजन की जो आखिरी चार बोन्स हैं उनके समेकित होने से बनती है। ठीक है, ये एक बर्ड्स का बहुत ही स्पेसिफिक करेक्टर है। लेकिन सब क्लास आर्कियोर्निथीज के अंतर्गत जो भी ऑर्गेनिज्म आते थे उनके अंदर पाइगोस्टाइल नहीं पाई जाती है, ये भी आप याद रखेंगे। चलो अगला पॉइंट लिख लो। इन सदस्यों में, इन सदस्यों में विंग्स यानी कि जो पंख हैं, विंग्स लेस डेवलप्ड, कम विकसित। इन सदस्यों में wings less developed that means कम विकसित होते थे। इन सदस्यों में विंग्स कम विकसित, लेस डेवलप होते थे। ठीक है, अगला पॉइंट लिखें। इन सदस्यों में या इन सदस्यों के स्टर्नम में, इन सदस्यों के स्टर्नम, स्टर्नम क्या है? स्टर्नम एक बोन है जो कि सामने की ओर पाई जाती है थोरेसिक रीजन में। हमारे जो चेस्ट है, इस चेस्ट में सामने की तरफ आप अगर यहां पर हाथ लगा करके देखें तो एक बोन पाई जाती है यहां से लेकर के यहां तक, इसको हम लोग बोलते हैं स्टर्नम या डैगर बोन, इसको हम लोग डैगर बोन भी बोलते हैं। या इस बोन का एक और नाम है, स्पेसिफिक, स्पेसिफिक नाम है, इसको हम लोग छुरा, छुरे की बोन भी बोलते हैं। ठीक है, छुरे की जैसी बोन होती है एकदम, आपने चाकू देखा होगा नाइफ के आकार, बिल्कुल नाइफ के जैसे होती है, नीचे की तरफ पतली होती है, ऊपर की तरफ चौड़ी होती है। तो ये बोन कुछ इस तरीके से आपको दिखाई देगी। और इस बोन से जो रिब्स हैं, सामने की तरफ जो रिब्स हैं, इस बोन के द्वारा अटैच रहती हैं, और पीछे की तरफ बैक साइड में हमारी जो बोन्स रहती हैं वो किससे, वर्टिब्रल कॉलम that means रीढ़ की हड्डी से अटैच रहती हैं। तो यहां पर ये जो बोन है इसको हम लोग बोलते हैं स्टर्नम, और ये काफी मजबूत हड्डी होती है हमारे बॉडी की। ठीक है, तो जो इन सदस्यों की अगर हम लोग बात करें, किसकी, सब क्लास आर्कियोर्निथीज के अंतर्गत जो एवीज रखे गए, जो बर्ड्स रखे हैं, उनकी बात करें तो इनके स्टर्नम में एक स्ट्रक्चर पाया जाता है। समझिए, मैंने बताया कि जो बर्ड्स होते हैं, इन बर्ड्स में एक स्पेसिफिक कैरेक्टर और होता है, क्या, कि जितने भी बर्ड्स होते हैं जो फ्लाइंग, that means जो उड़ने वाले पक्षी होते हैं, उनके, अब आपको पता है इनके अंदर विंग्स लेस डेवलप है, तो डेफिनेटली ये उड़ नहीं पाएंगे, ये चलेंगे सिर्फ, रहेंगे।
तो यहां पर आप देख रहे हैं जो स्टर्नम है, इस स्टर्नम में एक स्पेसिफिक उभारनुमा रचना होती है, ठीक है, जिसको हम लोग बोलते हैं कील। और इस कील से फ्लाइंग मसल्स क्या होती हैं, अटैच रहती हैं, जो कि उड़ने में सहायता करती है। तो यहां पर जब ये उड़ नहीं पाएंगे तो डेफिनेटली क्या होगा, इनके स्टर्नम में जो कील होगा वो एब्सेंट होगा। तो ये लिख लीजिए, इन सदस्यों में, इन सदस्यों के स्टर्नम में कील, के डबल ई एल, कील एब्सेंट होती है। इन सदस्यों के स्टर्नम में कील एब्सेंट होती है, ठीक है। अगला पॉइंट लिख लें, इन सदस्यों में, इन सदस्यों में नॉन न्यूमेटिक, इन सदस्यों में non pneumatic bone, pneumatic bone कौन सी होती है? न्यूमेटिक बोन मैंने बताया था जनरल फीचर में कि न्यूमेटिक बोन उसे बोलते हैं जो काफी हल्की हो, जो पोरस हो, जिसमें छिद्र पाए जाएं, जिसके अंदर दैट मीन्स वो अंदर से खोखली हो, ठीक है। इन सब के ऐसे जो भी कैरेक्टर पाए जा रहे हैं उसको हम लोग बोलेंगे न्यूमेटिक बोन, जो कि बर्ड को उड़ने में सहायता करती है। अब आपको मालूम है कि सब क्लास आर्कियोर्निथीज के अंतर्गत जितने भी एवीज को रखा गया है, जितने भी बर्ड्स को रखा गया है, वो उड़ नहीं पाते थे। जब वो उड़ नहीं पाते थे तो इनके अंदर न्यूमेटिक बोन नहीं पाई जाएगी। तो हम कह सकते हैं इनके अंदर नॉन न्यूमेटिक बोन पाई जाती है। नॉन कहने का मतलब नहीं, समझ में आ रहा, नॉन न्यूमेटिक बोन पाई जाती है। दैट मीन्स न्यूमेटिक बोन नहीं होती है यहां पर, नॉन न्यूमेटिक बोन होती है। अगला पॉइंट लिख लें, ये बहुत इंपॉर्टेंट है तो उसको इंपॉर्टेंट की श्रेणी में डाल दीजिएगा। इन सदस्यों को, इन सदस्यों को रेप्टाइल्स एंड एवीज, इन सदस्यों को रेप्टाइल्स एवं एवीज के बीच की, के बीच की कनेक्टिंग लिंक, इन सदस्यों को रेप्टाइल्स एवं एवीज के बीच की कनेक्टिंग लिंक माना जाता है। तो सर इसको क्यों माना जाता है connecting link between reptiles and Aves class, sub class, sub class Archaeornithes को? तो सब क्लास आर्कियोर्निथीज को रेप्टाइल्स और एवीज की कनेक्टिंग लिंक इसलिए माना जाता है क्योंकि इसके अंदर कुछ ऐसे करेक्टर पाए जा रहे हैं जो बर्ड्स के सिमिलर हैं और कुछ ऐसे करेक्टर पाए जा रहे हैं जो रेप्टाइल्स के भी सिमिलर हैं, ठीक है, जिस कारण इसको हम लोग कनेक्टिंग लिंक कह सकते हैं। और यहीं से रेंगने वाले जंतुओं से उड़ने वाले जंतुओं का निर्माण हुआ। दैट मीन्स आप एरोप्लेन देखते हैं, पहले चलता है, दौड़ता है, पहले हल्के हल्के रेंगता है, फिर दौड़ता है और फिर वो फ्लाइंग करता है। तो यहाँ पर हम देख सकते हैं, इसको रिलेट कर सकते हैं इस एरोप्लेन को कि एरोप्लेन जिस तरीके से चल रहा है उसी तरीके से हमारे पृथ्वी पर, हमारी अर्थ पर इवोल्यूशन भी हुआ है। अब ये उड़ते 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 अब यहाँ पर कुछ ऐसे, अब ये मत सोचिएगा उड़ने के बाद में जमीन पे फिर ये आए ना, मैमल्स बने। यहाँ पर रेप्टाइल्स, कुछ रेप्टाइल्स उड़ना शुरू किए, कुछ रेप्टाइल्स मैमल्स की तरफ ग्रो कर गए, ठीक है, टेरेस्ट्रियल ही रहे, उसको हम लोग समझेंगे। मैमल्स वाला जब हम लोग क्लास पढ़ेंगे तब समझ में आएगा। चलिए, तो इसका कुछ एग्जाम्पल है, इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल लिख लीजिए। मोस्ट इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल इसका आता है आपका आर्कियोप्टेरिक्स। आर्कियोप्टेरिक्स, आर्कियोप्टेरिक्स लिथोग्राफिका, आर्कियोप्टेरिक्स लिथोग्राफिका, ये इसका जीनस का नाम है, ये इसका स्पीसीज का नाम है, ठीक है। आर्थियो, आर्कियोप्टेरिक्स लिथोग्राफिका, इसको हम लोग लिजार्ड बर्ड के नाम से जानते हैं, लिजार्ड बर्ड्स के नाम से जानते हैं, छिपकली के आकार का पक्षी, ठीक है। तो आर्कियोप्टेरिक्स को अगर आप लोगों ने नेट पे सर्च किया होगा तो आपने उसमें कुछ स्पेसिफिक कैरेक्टर देखे होंगे कि ये काफी बड़ा है, इसकी पूंछ काफी लंबी है, इसकी नेक काफी लंबी है, इसकी बीक में टीथ पाए जाते हैं, इसके जो फोर लिम्ब है वो विंग्स में परिवर्तित हो गए हैं, लेकिन विंग्स में ही आप देख रहे हैं कि वहां पर आपको इसके आ, कुछ पंजेदार, हम ये कह सकते हैं कुछ पंजेदार अंगुलियां भी आपको दिखाई देती हैं फोर लिम्ब में। तो ये जो करेक्टर, अब अच्छा आप कहेंगे सर ये क्या हम लोगों ने देखा था? नहीं भैया, ये <clears throat> आपका जो भी जितने भी यहाँ पर आपके रखे गए हैं एवीज को, ये आपके ज्यूरासिक पीरियड के हैं, ठीक है, ज्यूरासिक पीरियड में एक्सटिंक्ट हुए हैं, लेकिन इसका फॉसिल प्राप्त हुआ है। जब इसका फॉसिल प्राप्त हुआ है तभी इसके बारे में हम लोगों ने अच्छे से समझ पाया। अब फॉसिल कब प्राप्त हुआ ये भी इस पे क्वेश्चन पूछा जाता है, तो स्टार बना करके लिख लीजिए, एक कॉम्पिटिटिव लेवल पर है। इनके फॉसिल्स को, इनके फॉसिल्स को, हाँ, इनके फॉसिल्स को जर्मनी, <clears throat> इनके फॉसिल्स को जर्मनी के ब्रेवेरिया, इनके फॉसिल को जर्मनी के ब्रेवेरिया, जर्मनी में एक ब्रेवेरिया है वहां से इनके फॉसिल्स को जर्मनी के ब्रेवेरिया से 1861, 1861, ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है, इसको अंडरलाइन कर लेना, हाईलाइट कर लेना, याद कर लेना। अगर आप लोग नीट ईट की प्रिपरेशन कर रहे हो तो याद, आपको याद होना चाहिए। 1861 में, 1861 में एंड्रीज, एंड्रीज वैगनर या ए वैगनर या वैगनर भी आप खाली इनको बोल सकते हो, एंड्रीज वैगनर के द्वारा, एंड्रीज वैगनर के द्वारा प्राप्त किया गया था, एंड्रीज वैगनर के द्वारा प्राप्त किया गया था। ठीक है, तो आर्कियोप्टेरिक्स जो यहां पर बर्ड्स खोजा गया था, इसके फॉसिल को जो खोजा गया था, कहां खोजा गया था? जर्मनी के ब्रेवेरिया में। कब? 1861 में। 1861 में खोजा किसने? एंड्रीज वैगनेरिया, ठीक है, एंड्रीज वैगनर ने, सॉरी एंड्रीज वैगनर ने इसको खोजा था। तो इस तरीके से बेटा ये हमारा सब क्लास आर्कियोर्निथीज कंप्लीट होता है। अब हमारा जो सेकेंड सब क्लास है आपका वो है नियोर्निथीज। तो सब क्लास सेकेंड हेडिंग डाल दीजिए नियोर्निथीज। समझ में आया? सब क्लास नियोर्निथीज के अंतर्गत, नियो का अर्थ क्या हो गया? नियो का अर्थ हो गया मॉडर्न। सब क्लास नियोर्निथीज के अंतर्गत, और ऑर्निथीज कहने का मतलब होता है बर्ड, तो यहां पर मॉडर्न टाइप के बर्ड्स को इंक्लूड किया गया। तो उसमें पहला पॉइंट लिख लें सभी लोग, इस सब क्लास के अंतर्गत, इस सब क्लास के अंतर्गत पोस्ट जुरासिक पीरियड, यानी जुरासिक पीरियड के बाद, पोस्ट जुरासिक पीरियड के, के लिविंग बर्ड्स, के living birds, post Jurassic period के लिविंग बर्ड्स एवं लिविंग बर्ड्स एवं एक्सटिंक्ट बर्ड्स, यानी कि यहां पर इस सब क्लास नियोर्निथीज के अंतर्गत जो लिविंग बर्ड्स हैं उनको भी रखा गया और जो विलुप्त हो चुके हैं पक्षी उनको भी रखा गया है। ठीक है, एक्सटिंक्ट बर्ड्स दोनों को रखा गया है, दोनों को रखा गया है। सेकेंड पॉइंट लिखे हैं, इन सदस्यों में, इन सदस्यों में कुछ बर्ड्स को छोड़कर, इन सदस्यों में कुछ बर्ड्स को छोड़कर बाकी सभी बर्ड्स में, इन सदस्यों में कुछ बर्ड्स को छोड़कर बाकी सभी बर्ड्स में यानी पक्षियों में विंग्स, विंग्स वेल डेवलप्ड, पूर्ण विकसित हम ये कह सकते हैं। लेकिन कुछ ऐसे सदस्य हैं जिनको छोड़ देंगे आप, उनके अंदर विंग्स नहीं पाए जाते हैं, मतलब विंग्स होते हैं लेकिन वेल डेवलप नहीं होते, लेस डेवलप होते हैं। <clears throat> विंग्स वेल डेवलप पाए जाते हैं। अगला पॉइंट, इन सदस्यों में, इन सदस्यों में pneumatic bone, pneumatic bone that means hollow bone, इन सदस्यों में न्यूमेटिक बोन पाई जाती है। <clears throat> इन सदस्यों में न्यूमेटिक बोन पाई जाती है। अगला पॉइंट लिख लें, अगला पॉइंट लिख लें, इन सदस्यों में पाइगोस्टाइल, पाइगोस्टाइल बोले तो मैंने बताया कि ऐसे सदस्य, ऐसे सदस्य जिनके टेल वाले रीजन की जो फोर वर्टिब्राज हैं, आखिरी की जो फोर वर्टिब्राज हैं वो फ्यूज होकर के एक नई वर्टिब्रा बनाती हैं जिसको हम लोग पाइगोस्टाइल कहते हैं। तो इन सदस्यों में पाइगोस्टाइल पाई जाती है, इन सदस्यों में पाइगोस्टाइल पाई जाती है। अच्छा, सब क्लास जो नियोर्निथीज है इसको आगे आ, कई ऑर्डर में डिवाइड किया गया है, ठीक है, तो वो भी हम लोग देखेंगे। तो कुछ ऐसे ऑर्डर हैं जहां पर आपको पाइगोस्टाइल एब्सेंट देखने को मिलेगी, तो हम पूरी तरीके से नहीं कह सकते कि क्लास सब क्लास नियोर्निथीज के अंतर्गत जितने भी बर्ड्स को रखा गया है उनके अंदर ये सारे के सारे कैरेक्टर सिमिलर हैं, कुछ डिफरेंट भी हैं, वो आगे डिस्कस करेंगे। पाइगोस्टाइल प्रेजेंट होता है। अगला पॉइंट, इन सदस्यों में, इन सदस्यों में बीक, चोंच, इन सदस्यों में बीक दैट मीन्स चोंच पाई जाती है तथा चोंच में टीथ, तथा चोंच में टीथ एब्सेंट होते हैं, तथा चोंच में टीथ एब्सेंट होते हैं। अगला पॉइंट लिख लो, अगला पॉइंट लिख लो। इन सदस्यों में, इन सदस्यों में फोर लिम्स की फिंगर, यानी कि जो फोर लिम्स में फिंगर पाई जा रही हैं, अग्रपाद में जो फिंगर उंगलियां पाई जा रही हैं वो फ्यूज होकर फोर लिम्स की फिंगर फ्यूज हो जाती हैं, फ्यूज हो जाती हैं तथा इनमें claws, C L A W S, claws मतलब नखर, नाखून, तथा इनमें क्लॉज, नाखून, नखर नहीं पाए जाते हैं, एब्सेंट, नखर नहीं पाए जाते हैं, एब्सेंट होते हैं। ठीक है, अगला पॉइंट लिख लो, अगला पॉइंट लिख लो। इन सदस्यों की टेल यानी कि जो पूंछ है वो, इन सदस्यों की टेल स्मॉल होती है, छोटी होती है तथा इनमें तेरह से कम, लेस देन थर्टीन, तथा इनमें तेरह से कम वर्टिब्राज, तेरह से कम वर्टिब्राज पाई जाती हैं, तेरह से कम वर्टिब्रा पाई जाती हैं। तो ये खास बात हो गई किसकी, सब क्लास नियोर्निथीज की, राइट। तो आप लोग इसको थोड़ा सा रिलेट करके पढ़िएगा, जो पिछली सब क्लास मैंने पढ़ाई है उससे, सब क्लास आर्कियोर्निथीज से आप लोग सब क्लास नियोर्निथीज को थोड़ा सा रिलेट करके पढ़ें तो आपको अच्छे से समझ में आएगा। अच्छा, एक नई लाइन से एक लाइन छोड़ करके लिख लीजिए, सब क्लास, सब क्लास नियोर्निथीज, सब क्लास नियोर्निथीज को चार सुपर, नियोर्निथीज को चार सुपर ऑर्डर में, चार सुपर ऑर्डर में डिवाइड किया गया है, चार सुपर ऑर्डर में डिवाइड किया गया है, जिन्हें क्रमशः नंबर एक, ये ऑर्डर बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, जिन्हें क्रमशः नंबर एक ऑडोन्टोग, ऑडोन्टोग्नैथी, ऑडोन्टोग्नैथी कहने का मतलब ही हो गया ऑडोन्टो, ऑडोन्टो मीन्स टीथ, जिन्हें क्रमशः नंबर एक Odontognathae, T H A E, Odontognathae, number दो ऑडोन्टोग्नैथी, नंबर दो Palaeognathae, Palaeo P A L A E O Palaeognathae, G N A T H A E Palaeognathae, या इसको हम लोग बोलते हैं रेटेटी, इसका एक और नाम है रेटेटी, ठीक है, रेटेटी ए ई। नंबर तीन Impennes, I M P A Impennes, I M P E double N, I M P E double N E S, Impennes. And fourth last आपका है नियोग्नैथी, आखिरी आपकी कौन सी है? नियोग्नैथी या N E O G N A T H A E Neognathae, या इसको हम लोग एक और नाम से जानते हैं, इसको बोलते हैं Carinatae, Carinatae, C A R I N A T A E, Carinatae, Neognathae या कैरिनेटी। तो यहां पर सुपर ऑर्डर यानी चार सुपर ऑर्डर दिए गए हैं, याद रखिए चार सुपर ऑर्डर दिए गए हैं जिनमें बहुत सारे ऑर्डर्स को इंक्लूड किया गया है, ठीक है। तो ये जो चार सुपर ऑर्डर हैं, इन चारों सुपर ऑर्डर को हम लोग पढ़ेंगे कल।